हाय एवरीवन, स्वागत है Gurukul GK Academy में। दोस्तों, आज आधुनिक इतिहास का प्रश्न लेकर आए हैं जो कि प्रीवियस गवर्नमेंट एग्जाम में पूछा गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन ए है दिल्ली, बी है झांसी, सी है मेरठ, डी है कानपुर। हमारा सही आंसर हो जाएगा मेरठ। मेरठ शहर में 10 मई अठारह सौ सत्तावन को यह विद्रोह शुरू हुआ था और 20 जून अठारह सौ अंठावन तक चला था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दो है, बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व निम्नलिखित में से किस शहर में किया था? ऑप्शन ए है लखनऊ, बी है कानपुर, सी है बनारस, डी है इलाहाबाद। हमारा सही आंसर हो जाएगा लखनऊ। बेगम हजरत महल अवध के शासक बाजीद, बाजीद अली शाह की पत्नी थी। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ऑप्शन ए है Lord Dalhousie, B Lord William Bentinck, C Lord Canning, D Lord Lytton. हमारा सही आंसर हो जाएगा Lord Canning, C right answer हो जाएगा। ये भारत का प्रथम वायसराय था और गवर्नर के रूप में अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ तक रहा था। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चार है, रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? ऑप्शन ए है Manikarnika, B Jayashree, C Padma, D Ahalya. हमारा सही आंसर हो जाएगा मणिकर्णिका, ए राइट आंसर हो जाएगा। और रानी लक्ष्मीबाई का जन्म कब हुआ था? उन्नीस नवंबर अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी को हुआ था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पाँच है, अठारह सौ सत्तावन में भारत में हुए विद्रोह के एक नेता तात्या टोपे का मूल नाम क्या था? ऑप्शन ए है Gopal Krishna Gokhale, B Nana Saheb, C Balaji Rao, D Ramchandra Pandurang. हमारा सही आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा रामचंद्र पांडुरंग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छः है, मेरठ में विद्रोह आरंभ हुआ, कब हुआ था? इसका आंसर हो जाएगा हमारा दस मई अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान दिल्ली में विद्रोह का सैन्य नेतृत्व किसने किया था? इसका आंसर हमारा हो जाएगा बख्त खां। बख्त खां की पहचान अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में एक मुख्य क्रांतिकारी के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का चिन्ह क्या निश्चित किया गया था? ऑप्शन ए है कमल एवं चपाती, बी है कमल एवं गंदा गेंदा, सी है कमल एवं गुलाब, डी है चपाती एवं तलवार। इसका सही आंसर हमारा होगा कमल एवं चपाती। ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौ है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों को इन प्रांतों से चयन किया था। कौन से प्रांत से चयन किया था? इसका आंसर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा गोरखा, सिख एवं पंजाबी उत्तर प्रांत से। सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दस है, प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? हमारा सही आंसर हो जाएगा, सही आंसर हमारा हो जाएगा रॉबर्ट क्लाइव ने। ए राइट आंसर हो जाएगा। प्लासी का पहला युद्ध कब हुआ था? तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। नेक्स्ट है क्वेश्चन कट गया, एक सेकेंड। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, किसकी समाधि के कारण नांदेड़ गुरुद्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है? ऑप्शन ए है गुरु रामदास, बी है गुरु अंगद, सी है गुरु अर्जुन देव, डी है गुरु गोविंद सिंह। तो हमारा ऑप्शन डी सही आंसर होगा गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु मात्र बयालीस साल बयालीस साल की उम्र में हो गई थी, सात अक्टूबर सत्रह सौ आठ ईस्वी को नांदेड़ महाराष्ट्र में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह है, बक्सर के युद्ध सत्रह सौ चौंसठ के समय दिल्ली का शासक कौन था? औरंगजेब, आलम शाह वन, बहादुर शाह जफर, आलम शाह द्वितीय। इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा शाह आलम। नेक्स्ट है, आनंद मठ के लेखक कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर, बंकिम चंद्र चटर्जी, सरोजिनी नायडू, अरविंद घोष। सही आंसर हमारा हो जाएगा बंकिम चंद्र चटर्जी। आनंद मठ बंगला भाषा का एक उपन्यास है जिसकी स्थापना बंकिम चंद्र चटर्जी ने अठारह सौ बिरासी ईस्वी में किया था। ठीक है, अठारह सौ बिरासी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह है, भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? महात्मा गांधी, जयप्रकाश नारायण, विनोबा भावे, राम मनोहर लोहिया। सही आंसर हमारा हो जाएगा Vinoba Bhave. C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पंद्रह है, देशबंधु की उपाधि संबंधित है किससे है? ऑप्शन ए है बी आर अंबेडकर, बी है चितरंजन दास, सी है बिपिन चंद्रपाल, डी है रविंद्रनाथ टैगोर। सही आंसर हमारा हो जाएगा चितरंजन दास। इनका जन्म कब हुआ था? इनका जन्म पाँच नवंबर को 1870 में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह है, कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया था? ऑप्शन ए है 1940, बी है 1941, सी है 1946, डी है 1942। हमारा सही आंसर क्या होगा? 1942 हो जाएगा, डी राइट आंसर हो जाएगा। 8 अगस्त 1942 को आरंभ किया गया यह एक आंदोलन था जिसका लक्ष्य भारत से ब्रिटिश साम्राज्य को ख़त्म करना था। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा दिया, कब दिया था? 1942, 1943, 1944, 1945। हमारा सही आंसर हो जाएगा 1943, बी राइट आंसर हो जाएगा।
पाँच जुलाई उन्नीस सौ तैंतालीस को सिंगापुर के टाउन हॉल से सामने सुप्रीम कमांडर के रूप में सेना को संबोधित करते हुए सुभाष चंद्र बोस ने यह नारा लगाया था। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश दिया था, किसने दिया था? ऑप्शन ए है Lord Simon, B Rowlatt, C R S Dyer, D Curzon Wyllie. सही आंसर हमारा होगा आर एच डायर। कब हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड? तेरह अप्रैल को हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, पंजाब में हुआ था। प्रसिद्ध जलियांवाला बाग हत्याकांड जिसमें जनरल डायर ने गोली चलाने का आदेश दिया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? ऑप्शन ए है Vallabh Bhai Patel, C Rajagopalachari, C Subhash Chandra Bose, D J L Nehru. हमारा सही आंसर हो जाएगा Subhash Chandra Bose, C right answer हो जाएगा। सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में सिंगापुर रेडियो से एक संदेश प्रसारित करते हुए महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बीस है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे? ऑप्शन ए है Abul Kalam Azad, B Dadabhai Naoroji, C W C Banerjee, D Vallabh Bhai Patel. सही आंसर हमारा होगा Abul Kalam Azad, A right answer हो जाएगा। इनका कार्यकाल कब से कब तक रहा था? तो ग्यारह नवंबर अठारह सौ अट्ठासी से लेकर के बाईस फरवरी उन्नीस सौ अंठावन तक रहा। ठीक है, तो चलिए आज तक यहाँ इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। जय हिंद, जय भारत।